Hi friends, welcome back to Everstudy Classes. तो आज की 5 मिनट सीरीज में आपके साथ जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो है Cess vs Surcharge. दोनों टर्म्स ऐसी हैं जो कि आपने सुनी तो होंगी ही, बट अक्सर इनके डिफरेंस में कंफ्यूजन अराइज हो जाता है। तो आइए देखते हैं क्या होता है सेस, क्या होता है सरचार्ज और क्या है इन दोनों के बीच में डिफरेंस। तो my dear friends, आगे बढ़ने से पहले एक बार जल्दी से आपको हमारे कोर्सेज के बारे में भी बता देते हैं। तो पेपर 1 जो कि जनरल पेपर है उसके लिए हमारे पास है मिनी कॉम्बो पैक और complete course. Paper 2 commerce और मैनेजमेंट के लिए हमारे पास है free unit snapshot notes, unit wise explain past papers, practical units का कोर्स, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट सीरीज और पेपर 2 का कंप्लीट कोर्स। पेपर 1 और पेपर 2 दोनों का कोर्स आप एक साथ भी परचेज कर सकते हैं एट अ डिस्काउंटेड प्राइस। तो आइए सबसे पहले बात कर लेते हैं व्हाट इज सेस। सेस क्या है जी? Cess is a form of tax. तो टैक्स की तरह ही है, इसे गवर्नमेंट लेवी करती है किसी पर्टिकुलर पर्पस के लिए, किसी पर्टिकुलर सर्विस, किसी पर्टिकुलर सेक्टर के लिए। तो सेस जो लगाया जाएगा वो किसी पर्टिकुलर मकसद से लगाया जाएगा। It is collected for a particular purpose और इसका जो पैसा है वो केवल उसी पर्पस के लिए इस्तेमाल होगा, कहीं और इसका पैसा नहीं लगाया जा सकता। जैसे एजुकेशन सेस का आपने नाम सुना है तो इसका पैसा एजुकेशन के लिए लगाया जाएगा। स्वच्छ भारत सेस, इसका पैसा भारत को स्वच्छ बनाने के लिए लगाया जाएगा। कृषि कल्याण सेस, इसका पैसा कृषि के कल्याण के लिए लगाया जाएगा। जीएसटी कंपनसेशन सेस, इसका पैसा दिया जाएगा स्टेट्स को कंपनसेशन की फॉर्म में। तो एक पर्टिकुलर मकसद के लिए ये सेस जो है वो लगाए जाते हैं। तो it is charged over and above direct and indirect taxes. तो आपका जो टैक्स का अमाउंट आ रहा होगा उसके बाद उसमें आपका सेस ऐड हो जाएगा। जैसे इनकम टैक्स के अंदर हमारा टैक्स अगर 100 निकल कर आता है तो फिर हम उसके अंदर एजुकेशन सेस जोड़ देते हैं 4% और फिर हमारी टोटल लायबिलिटी 104 यहाँ पे बन जाती है। तो it is over and above the tax. Direct tax भी हो सकता है जैसे इनकम टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स भी हो सकता है जैसे कि आपका जीएसटी। तो it is not a permanent source of revenue for the government. तो एक परमानेंट सोर्स नहीं है, ये केवल एक पर्पस के लिए लगाया है और जब वो पर्पस पूरा हो जाएगा तो इस सेस को हम खत्म कर देंगे। और जनरली ये जो सेस और सरचार्ज हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट कलेक्ट करती है इसे स्टेट्स के साथ शेयर नहीं किया जाता, उनको फर्दर डिवॉल्व नहीं किया जाता, सेंटर खुद ही इसका इस्तेमाल करती है रिस्पेक्टिव पर्पस के लिए। एग्जाम्पल्स ऑलरेडी आपको यहाँ पे बता दिए।
तो आइए जी अब बात करते हैं व्हाट इज सरचार्ज. देखो जी, सरचार्ज एक ऐसा चार्ज है जो कि आपका अगेन टैक्स के ऊपर लगाया जा रहा है। सर सेस और सरचार्ज में फिर डिफरेंस क्या हुआ? देखो सेस जो है ना वो एक टेम्परेरी पर्पस के लिए लगा रहे हैं, हमारे कुछ पर्टिकुलर पर्पस है उसे पूरा करने के लिए लगा रहे हैं, बट सरचार्ज जो आपके हैं वो यूजुअली परमानेंट नेचर के होते हैं। It is levied as a percentage on the income tax payable as per the normal rate. तो जो भी आपका टैक्स निकल कर आया उसके ऊपर हम फर्दर सरचार्ज लगा देते हैं। अगर कोई टैक्स नहीं है तो फिर आपका कोई सरचार्ज नहीं लगेगा। तो जैसे आपने सुना होगा कि जिनकी इनकम्स बहुत ज्यादा है, जिनकी करोड़ों में इनकम है, उनको यहाँ पे फर्दर क्या करना पड़ेगा, फर्दर सरचार्ज भी देना पड़ेगा। तो इसीलिए जो बहुत अमीर लोग हैं उनसे हम टैक्स के ऊपर कुछ और वसूली कर रहे हैं, परमानेंट नेचर की वसूली है, इसे सरचार्ज का नाम दिया गया है। और देखिए जी, इसका भी जो रेवेन्यू है, इसका भी जो रेवेन्यू है वो हमारा जो सेंटर है वो रिटेन कर लेता है, इसे भी स्टेट्स के साथ बांटा नहीं जाता। तो ये, ये भी इसके बारे में एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट जो कि आपको पता होना चाहिए। इसका पैसा सरकार के पास रहेगा, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास रहेगा, और सेंट्रल गवर्नमेंट का जो कंसोलिडेटेड फंड है, पूरे इंडिया का जो कंसोलिडेटेड फंड है, उसमें इसका पैसा जो है वो चला जाएगा, फिर आगे रिस्पेक्टिव पर्पसेस के लिए इस्तेमाल होगा। तो यहाँ पे माय डियर फ्रेंड्स हमारे पास एक प्रैक्टिस क्वेश्चन है, तो इस क्वेश्चन को आपने सॉल्व करना है और अपने आंसर्स को कमेंट्स के थ्रू हमारे साथ जरूर से शेयर करना है। तो thank you my dear friends, ये था आज का हमारा एक छोटा सा डिस्कशन। उम्मीद करते हैं जो बातें आज आपके साथ डिस्कस करी वो आपको समझ में आई हैं। अगर आपको आज का डिस्कशन पसंद आया तो जरूर इस वीडियो को लाइक करना, हमारे चैनल पे नए हैं तो इसे Subscribe करना और अपने दोस्तों के साथ भी इसे शेयर करना। Thank you friends, bye bye and take care.